Hello students, welcome back to my channel, your channel PUNEET SIR KI PATHSHALA। और आज लेके आ गया हूं क्लास नाइन्थ का chapter number 6 lines and angles का खूबसूरत सा इंट्रोडक्शन। तो बिना देरी किए इस लेक्चर को शुरू करते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, आज कुछ बच्चों ने कमेंट्स किया था, एक दो कमेंट्स थे, लेकिन कुछ बच्चों ने कमेंट्स किया था कि सर वो lines and angles का चैप्टर का इंट्रोडक्शन बना दो और फिर उसकी एक्सरसाइज सॉल्व करवा दो। तो मैंने कहा चलो नाइन्थ क्लास में हम lines and angles का चैप्टर स्टार्ट करते हैं। तो देखते हैं इसका खूबसूरत सा इंट्रोडक्शन। और मैंने कहा भी है कि lines and angles यानी चैप्टर के नाम को समझ लो, चैप्टर का काम अपने आप समझ में आ जाएगा। लेकिन इतनी भी जल्दी अपने आप समझ में नहीं आता जब हम बड़ी क्लासेस में आ जाते हैं, लेकिन तब भी थोड़ा थोड़ा आइडिया हो जाता है। तो बात करते हैं लाइंस की। तो देखा जाए तो हमारे पास एक शब्द है जिसका नाम है लाइंस। लेकिन लाइंस से भी पहले मैं ज्योमेट्री की स्टार्टिंग अगर आपसे बोलूं तो वो स्टार्ट होती है एक पॉइंट के साथ। किसके साथ होती है? एक पॉइंट के साथ होती है। यानी पॉइंट एक बिंदु होती है जो कि हमने सिर्फ निब रखी और जितना हमने बनाया वो पॉइंट है, जितना हमने बनाया है वो पॉइंट है। और इसी पॉइंट के कलेक्शन से, इसी पॉइंट के कलेक्शन से मिलकर बनी एक लाइन। अगर हमने इसी पॉइंट को बहुत सारे, बहुत लंबा या दोनों तरफ आगे बढ़ा दिया तो क्या मिली? लाइन। ये सब बेसिक बातें हैं, फिर भी मैं कोशिश करूंगा कि ज्यादा से ज्यादा बेसिक कवर करते जाऊं इस video में। जो ये लाइन है, सॉरी लाइन, लाइन, ये जो लाइन है ये पॉइंट के कलेक्शन से मिलकर बनी है। ये पॉइंट्स को कलेक्ट किया गया और एक ही डायरेक्शन में, स्ट्रेट डायरेक्शन में हम लोगों ने इन पॉइंट्स को आगे बढ़ा दिया इनफाइनाइटली। लेकिन खूबसूरत बात यह है कि ये बाई डायरेक्शनल होती हैं। अभी आपको समझ में आएगा बाई डायरेक्शनल का मतलब क्या होता है। अब देखा जाए तो एक और चीज है जिसको हम बहुत अच्छे से समझना चाहते हैं, वो है अगर हम इसी इनफाइनाइट मेनी पॉइंट्स को दोनों तरफ ना बढ़ा के एक ही तरफ आगे बढ़ाए तो उसको बोलते हैं रे। क्या बोलते हैं? रे। तो एक हो गया पॉइंट, पॉइंट के कलेक्शन से बना लाइन, लाइन जो दोनों तरफ आगे बढ़ जाए, एक ही तरफ आगे बढ़ने वाली को क्या बोला जाता है? रे। एक ही तरफ आगे लगने, मतलब इसका सिंपल सी अर्थ ये समझ लो कि कलेक्शन ऑफ पॉइंट तो दोनों ही है, लाइंस और रेज दोनों इनफाइनाइटली आगे बढ़ सकती हैं, इनफाइनाइट आगे बढ़ सकती हैं। बट प्रॉब्लम यह है कि लाइन जो डिफरेंस है वो ये है कि जो लाइन है वो दोनों तरफ आगे बढ़ती है और जो रे है वो एक ही डायरेक्शन में आगे बढ़ती जाती है। इसका मतलब इसके पास, इस लाइन के पास कोई भी एंड पॉइंट नहीं है, नो एंड पॉइंट, कोई एंड पॉइंट नहीं, एंडिंग पॉइंट नहीं है, कहीं खत्म नहीं होती। लेकिन ये जो है वो इसका एक एंड पॉइंट होता है, only one end point, end point.
समझ में आया? अब बात करते हैं एक और खूबसूरत से शब्द की जिसका नाम था लाइन सेगमेंट। सब बच्चों ने बोला होगा कि सर लाइन और लाइन सेगमेंट में मतलब अंतर क्या है। रे में तो अंतर बता दिया पुनीत सर ने, लाइन सेगमेंट में अंतर क्या है? तो पहले बनाओ बच्चों लाइन। क्या बनाओ? लाइन बनाओ। क्या बनाओ? लाइन बना लो। अब इस लाइन के अंदर दो पॉइंट्स लो, दो डिस्टिंक्ट पॉइंट्स लो, दो दूर दूर पॉइंट्स ले लो, ठीक है। से सपोज हमने कह दिया कि एक पॉइंट ए है और एक पॉइंट बी है। इस डिस्टिंक्ट पॉइंट की जो वैल्यू होती है या इसको जो कहा जाएगा डिस्टिंक्ट पॉइंट तक, उसको कहा जाएगा लाइन का पार्ट। क्या बोलेंगे? लाइन का पार्ट, यानी पार्ट ऑफ लाइन। और बेटा पार्ट का मतलब होता है सेगमेंट, हिस्सा। सेगमेंट का मतलब होता है हिस्सा। तो एक लाइन का हिस्सा, एक लाइन का पार्ट क्या कहलाएगा? लाइन सेगमेंट। क्या कहलाएगी? Line segment. So what is a line segment? Line segment is nothing but a part of a line. Part of line जो होगा वो क्या होगा? Line segment. लाइन क्या होगा? कलेक्शन ऑफ पॉइंट्स जो कि इनफाइनाइटली बाई डायरेक्शनली आगे बढ़ सकते हो। और अगर यूनिडायरेक्शनल की बात करें तो अगर यूनिडायरेक्शनली हमने बनाया इनफाइनाइटली मेनी पॉइंट्स तो उसको क्या कहा जाएगा? रे। और लाइन के छोटे से हिस्से को क्या कहा जाता है? लाइन सेगमेंट, जो कि फाइनाइट होता है। फाइनाइट का मतलब होता है लिमिटेड। फाइनाइट का मतलब होता है लिमिटेड, मतलब 7 centimetre line segment, 8 centimetre line segment, 5 centimetre line segment. Six में आपने कंस्ट्रक्शन किया होगा, draw a 5 centimetre line segment, ये वही है। मतलब ये फाइनाइट होगा, इसकी कुछ फिक्स्ड वैल्यू होगी, इसकी कोई फिक्स्ड वैल्यू नहीं है। आप चाहो तो इसको आगे भी बढ़ा सकते हो, आप चाहो तो इतना भी बना सकते हो। इज इट क्लियर? सबको समझ में आ गया? तो लाइन क्या होती है? Line is nothing but a collection of point. Point क्या होता है? निप का एक हिस्सा पेपर पे रख दो टू डी शेप में, टू डी फिगर पे या टू डी प्लेन पर, ये जो होगा, ये जो होगा इसको बोलेंगे पॉइंट। क्या होगा? पॉइंट। और पॉइंट के कलेक्शन से क्या बना? लाइन। लाइन के पॉइंट के कलेक्शन से क्या बना? रे। और उसी लाइन के अंदर छोटा सा एक पार्ट जो होगा, उस लाइन का छोटा सा हिस्सा जो होगा, उसी को क्या कहा जाएगा? Line segment. तो लाइंस तो समझ में आ गया, <clears throat> लाइन तो समझ में आ गया सर, लाइन तो आ गया। अब लाइन के बाद बात करते हैं, लाइंस की बात भी करेंगे कि लाइंस कैसी दिख सकती हैं ग्राफ के अंदर, लेकिन पहले हम बात कर लेते हैं एंगल की। तो एक खूबसूरत सी चीज हमको बाद में पता चली कि एंगल किस तरह से देखे गए। वो देखो, सबसे पहले क्या हुआ कि एक लाइन बनाई गई, एक लाइन बनाई गई और इसके साथ एक लाइन और बनाई गई, एक लाइन और बनाई गई। अब यहां पर इस पॉइंट को कहा जाता है इस पॉइंट को कहा जाता है इंटरसेक्टिंग पॉइंट। क्या कहा जाता है? इंटरसेक्टिंग पॉइंट। क्या कहा जाता है? इंटरसेक्टिंग पॉइंट। दो लाइन है तो हमने लाइन के नाम दे दिए ए और बी। आप दे सकते हो, फिर इसको आगे भी बढ़ा सकते हो, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। हमने इसका नाम दिया सी और हमने इसका नाम दे दिया डी, और ओ है जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट है या point of intersection between A B and C D lines. अब सीन ये हुआ कि यहां पर हमको कुछ मिला। क्या मिला? यहां मिला हमको ये चीज, ये, ये जो मिला ना, दो रेज। अब देखो यहीं पर, यहीं पर रेज भी दिखी हमको। कैसे? अगर हम इसको मिटा दें, फॉर एग्जांपल इसको हम रब कर देते हैं, तो ये जो है वो एक एंड पॉइंट है जहां से दो रेज निकल रही है, जिसे घड़ी के कांटे। एक पॉइंट से, एक सिंगल पॉइंट से दो रेज जब जाती हैं, एक पॉइंट से जब दो रेज जाती हैं तो बनता है एंगल। क्या बोलते हैं इसको? इसको बोलते हैं एंगल। और किस एंगल की बात कर रहा हूं अभी मैं? माइनर एंगल की बात कर रहा हूं, क्योंकि इसका मेजर एंगल भी है ये वाला, जिसको हम बोलते हैं reflex angle. Types of angle में आप पढ़ेंगे reflex angle, acute angle, obtuse angle, right angle, straight angle, reflex angle, full angle. तो ये वो एंगल है जिसकी हम बात करेंगे। तो लाइंस और एंगल्स, <clears throat> ये सब एंगल्स डिग्रीज में नापे गए। कैसे? 1 degree, 2 degree, 10 degree, 40 degree, 45 degree, 90 degree, 180 degree और 360 डिग्री के बाद ये पूरा का पूरा एक कंप्लीट एंगल बनता है 360 डिग्री का। अब आपको समझाता हूं एंगल क्या होता है। एंगल वो पॉइंट या एंगल वो होता है जहां पर, जहां से दो रेज निकलती हैं, दो रेज निकलती हैं एक सिंगल पॉइंट से, तो क्या बनता है? एक एंगल। जब लाइन इंटरसेक्ट करी तो उस इंटरसेक्टिंग पॉइंट पर चार एंगल बने। चार दिखते हैं लेकिन उसमें और भी एंगल होते हैं, स्ट्रेट एंगल भी होता है, बहुत सारे होते हैं। तो ऐसे ही हमारे पास बहुत सारे एंगल मिले हमको, तो हम उनके टाइप्स भी पता कर लेते हैं। एंगल्स के टाइप्स कौन कौन से होते हैं आप सबको पता होगा। एक्यूट एंगल जो होता है वो 0 और 90 के बीच में होता है। 0 और 90 के बीच वाला जो एंगल होता है उसको बोलते हैं एक्यूट एंगल। इस एंगल का नाम भी करण कर दो, दुनिया का खूबसूरत नाम ए ओ बी एंगल में, ए बी सी ट्राइंगल में, A B C D quadrilateral में, ठीक है। तो इसको बोलेंगे एक्यूट एंगल। क्या बोलेंगे? Acute angle. अब बात करी जाए तो एक और एंगल होता है जिसमें दोनों रेज एक ही जगह हैं और घूमी नहीं है, तो इसको बोलेंगे जीरो एंगल। क्या बोलेंगे? जीरो एंगल। जो जीरो डिग्री का होगा वो जीरो एंगल होगा। फिर उसके बाद एक्यूट एंगल, फिर उसके बाद जैसे 90 डिग्री पे पहुंचेंगे तो वो बोलेगा राइट एंगल। अभी देखो बहुत मजा आएगा इसमें, ये होगा राइट एंगल, ठीक है। फिर इसके बाद यही एंगल थोड़ा सा और आगे बढ़ेगा और ये आ जाएगा ये आ जाएगा 90 और 180 के बीच में, मतलब 90 और 180 के बीच में। एट 90 डिग्री तो होगा राइट एंगल, एट 0 डिग्री तो होगा 0 एंगल, 0 डिग्री और 90 डिग्री के बीच में, मेरा मतलब यह है कि 0 से 0.5 भी बड़ा और 90 से 0.5 भी छोटा, तो उसको क्या कहा जाएगा, एक्यूट एंगल। फिर 90 और 180 डिग्री के बीच वाले एंगल्स को क्या कहा जाता है, ऑब्ट्यूज एंगल, ऑब्ट्यूज एंगल। और फिर इसके बाद आता है स्ट्रेट एंगल, जब दोनों ये पूरी रेस यहां पर आ गई और एक स्ट्रेट लाइन बनी तो बना स्ट्रेट एंगल जो कि था एक नाइन, वन एट्टी डिग्री का। और फिर 180 से बड़ा एंगल जो होगा वो क्या होगा, वो क्या होगा, वो होगा रिफ्लेक्स एंगल, जिसके अभी इस वीडियो में मैंने आपसे बात करी, रिफ्लेक्स एंगल। और इसके बाद ये पूरा घूम के एक बार कंप्लीट कर ले अपना रिवोल्यूशन, तो इसी को बोलते हैं, इसी को बोलते हैं फुल एंगल, और वो होता है 360 डिग्री का। और ये होता है 180 से लेकर 360 डिग्री तक के एंगल्स, 180 से बड़ा 360 से छोटा। तो ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ एंगल्स हमको मिल गए और हम लोगों ने इसके बारे में बहुत अच्छे से अध्ययन भी कर लिया। अब लाइंस की बात कर लेते हैं, लाइंस कैसी दिखती हैं हमारे पास। तो लाइंस जो होती हैं माय डियर स्टूडेंट्स, लाइंस हमारे पास बहुत अलग-अलग प्रकार की होती हैं। वो होती हैं तीन प्रकार की। पहली होती है एक लाइन ये और एक लाइन ये, इन दोनों लाइंस को कहा जाता है इंटरसेक्टिंग लाइंस। क्या कहा जाता है? इंटरसेक्टिंग लाइंस, जो इसके पहले मैं बना भी चुका हूं। दो लाइंस हैं जो इंटरसेक्ट कर रही हैं एक दूसरे को। फिर कुछ लाइंस हैं जो कि इंटरसेक्ट नहीं करती हैं एक दूसरे को, उन लाइंस को कहा जाता है पैरेलल लाइंस। अब किसी ने बच्चे ने पूछ लिया sir definition of parallel lines क्या है, तो पैरेलल लाइन की डेफिनेशन ये है कि two lines which are not intersecting each other. लेकिन प्रॉब्लम है यहां पर, मान लीजिए एक लाइन ये है और एक लाइन ये है, क्या आप इन दोनों को पैरेलल लाइन बोलोगे क्या? मेरा आंसर है नहीं, और आप लोगों का भी आंसर होगा नहीं सर, हम इन दोनों को पैरेलल लाइन नहीं बोल सकते। क्यों नहीं बोल सकते? क्योंकि इनको आगे एक्सटेंड करने पर ये दोनों आगे जाके कहीं ना कहीं मीट कर रही हैं, एक पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन बन रहा है इन दोनों लाइंस का। लेकिन पैरेलल लाइन की खूबसूरती है, if extended, if extended these two line will never intersect each other. और एक चीज और बोल सकते हो, the perpendicular distance between the two lines remains constant. मतलब दोनों लाइंस के बीच का डिस्टेंस जो होगा वो बराबर होगा, तो वो पैरेलल लाइन कहलाएंगी, क्योंकि वो आगे जाके मीट नहीं करेंगी। लेकिन अगर इन दोनों लाइंस के बीच का डिस्टेंस कम होते जा रहा है या बढ़ते जा रहा है, तो ये मान के चलिए कि ये लाइन एक दूसरे से इंटरसेक्ट करेंगी। यानी perpendicular distance between the two lines is equal, then we can say that these two lines और थ्री लाइंस और फोर लाइंस और five lines are parallel to each other. जैसे आपकी कॉपी की लाइंस जो होती है ना वो, या पटरी, रेल की पटरी, और ऐसे पैरेलल लाइन नहीं है, नॉन पैरेलल लाइंस। उन नॉन पैरेलल लाइंस को क्या कहा गया? Intersecting lines.
और फिर इसके बाद एक और टाइप बना जिसको बोला, जिसको बोला कोइंसाइड लाइंस। क्या बोलते हैं हम उनको? Coincide lines. When two lines overlap each other, दोनों एक दूसरे के ऊपर आ जाएं, ओवरलैप करने लगे, तो इनको बोलते हैं कोइंसाइड लाइंस। क्या कहा जाएगा इनको? Coincide lines. इतना क्लियर हुआ सबको? क्लियर हो गया? बहुत शानदार। तो ये तीनों चीजें लाइंस से रिलेटेड भी हो गई। अब एक बेसिक और आ जाए, complementary, supplementary angle, vertically opposite angle, parallel lines के अंदर ट्रांसवर्सल, बहुत सारी चीजें पे इतना छापो इसको, बहुत शानदार। अब नेक्स्ट जो है वो है एंगल से रिलेटेड और लाइन से रिलेटेड। बताता हूं कैसे। मान लीजिए मैंने कहा कि एक स्ट्रेट लाइन थी और उस स्ट्रेट लाइन के अंदर मैंने एक पॉइंट लिया ओ, और उस लाइन का नाम था ए और बी। उस ओ पॉइंट से मैंने एक रे बनाई। क्या बनाई मैंने? एक रे। मैं लाइन भी बना सकता था लेकिन मैंने रे बनाई। तो मुझे कितने एंगल मिले? टेक्निकली तो मुझे बहुत सारे एंगल मिलेंगे। देखो एक ये वाला, एक ये वाला, एक पूरा एंगल, फिर एक ये 360 रिफ्लेक्स, बहुत सारे एंगल मिल जाएंगे। हमें उससे मतलब नहीं है, आपको पता भी चल जाएगा कौन से एंगल की बात चल रही है। लेकिन मुझे टेक्निकली देखेंगे तो मैं छोटे तौर पे देखूं तो मुझे एक एंगल ये दिखेगा और एक एंगल ये दिखेगा। उस एंगल का नामकरण कैसे करते हैं? मान लीजिए अगर ये ई है तो, या ये सी है तो, अगर ये सी है तो, तो इस एंगल को बोलूंगा एंगल बी ओ सी बोलूं या फिर एंगल सी ओ बी बोलूं, कोई फर्क नहीं पड़ता। बी ओ सी यानी ये वाला, और ये वाला एंगल मिला जो कि था एंगल ए ओ सी। अब एक बात बताइए कि ये स्ट्रेट लाइन है तो इसका एंगल का, इसकी, इसकी वैल्यू कितनी होगी, इस पूरे एंगल की वैल्यू कितनी होगी? इस पूरे एंगल की वैल्यू होगी, इस पूरे एंगल की वैल्यू होगी 180 डिग्री। और बेटा जब दो एडजेसेंट एंगल का सम, दो एडजेसेंट एंगल का सम 180 डिग्री होता है तो इसको सप्लीमेंट्री ना बोल के हम बोलते हैं लीनियर पेयर। क्या बोलते हैं my dear student? Linear pair. क्या बोलते हैं? Linear pair. अब कोई भी दो angle, any two angles, any, any two angles having their sum, their sum 180, then these angles are said to be, these angles are said to be supplementary angles. क्या बोलेंगे इनको? सप्लीमेंट्री angles बोलेंगे। अगर कोई भी दो एंगलों का सम 180 डिग्री हो या तीन एंगलों का सम 180 डिग्री हो, मैं कह रहा हूं angle A plus angle B plus angle C अगर 180 डिग्री है तो सप्लीमेंट्री बोल देंगे। These are supplementary angles. सबका सम 180 डिग्री है तो ये तीनों को ही सप्लीमेंट्री angles बोलेंगे। लेकिन हम पेयरिंग के ऊपर चलते हैं तो क्या बोलते हैं? लीनियर पेयर। और दो एंगलों का सम भी अगर बोले तो पेयर के रूप में तो भी वो सप्लीमेंट्री होगा। लेकिन अगर वो एडजेसेंट हैं, साथ साथ चल रहे हैं, एक लाइन के अंतर्गत ही आ रहे हैं, तो उनको बोलेंगे लीनियर पेयर। दोनों में ज्यादा बड़ा डिफरेंस नहीं है, 180 डिग्री का। बस यही है कि मान लीजिए कि <clears throat> फॉर एग्जांपल एंगल 1 और एंगल 2 का सम 180 डिग्री है, तो इनको लीनियर पेयर मत बोल देना, बस इनको बोलना सप्लीमेंट्री एंगल्स। समझ में आ गया? आई होप इतना तो समझ में आ गया होगा। क्लियर हो गया? बहुत शानदार। अब एक और है सप्लीमेंट्री के बाद कॉम्प्लीमेंट्री, फ्री वाला। <laughs> सप्लीमेंट्री के साथ एक कॉम्प्लीमेंट्री फ्री। <laughs> देखो कैसे, ये एक लाइन है, सॉरी रे है, और इसी पॉइंट से एक और रे निकली जिसपे कितना डिग्री का बना, 90 डिग्री। ये लिखना जरूरी नहीं है, अगर आपने ऐसा बॉक्स बना दिया इसका मतलब ये अंडरस्टूड है कि ये 90 डिग्री है। और उसका खूबसूरत सा नाम भी कर दो ए ओ बी। अब इस एंगल का वैल्यू, एंगल ए ओ बी की वैल्यू कितनी है, 90 डिग्री। और इसी पॉइंट से एक रे और बना दूं अंदर की तरफ, बाहर नहीं, अंदर की तरफ, तो यहां मिला एक एंगल जो कि ये सी है, ए ओ सी। तो angle A O C plus angle C O B की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 90 डिग्री, क्योंकि आपको तो पता ही है ये वाला एंगल प्लस ये वाला एंगल तो पूरा एंगल बना रहा है ना, पूरा एंगल बना रहा है ना, तो ये कितना हो जाएगा 90 डिग्री। और जब दो एंगल्स का सम, दो एंगल्स का सम अगर 90 डिग्री होगा तो उन एंगल्स को क्या कहा जाएगा, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स। क्या कहा जाएगा, कॉम्प्ली। पूरी बेसिक बेसिक बातें इस वीडियो के बाद पूरा का पूरा चैप्टर आपको समझ में आ जाएगा, और पूरे चैप्टर्स अपन करना भी चालू करेंगे। जब मैं पढ़ाऊंगा तो आपको आएगा ऑब्वियसली, कोशिश करूंगा पूरी। इतना समझ में आ गया, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स आ गया, सप्लीमेंट्री एंगल्स आ गया। इसको मिटा देता हूं बहुत खूबसूरती से। मतलब दो एंगलों का सम अगर 90 डिग्री है तो कॉम्प्लीमेंट्री है, और दो एंगलों का सम अगर 180 है तो, या तीन एंगलों का सम या चार एंगलों का सम सप्लीमेंट्री। लेकिन दो अगर एक ही साथ एडजेसेंट में आ गए तो लीनियर पेयर, दिमाग में रखना लीनियर पेयर कैसा होगा। अब बात करते हैं पैरेलल लाइंस की वापस, क्योंकि अब आने वाले हैं हम बहुत शानदार चीजों पे, देखना मजा आएगा। अब यहीं से बनाना चालू करूंगा पूरा का पूरा और एक साथ बनाऊंगा। इफ हमारे पास एक ये एंगल, ये लाइन और एक ये लाइन, ये दोनों लाइन अगर पैरेलल है, इनका नामकरण कर दो ए बी सी डी। अगर ये पैरेलल है तो इनके, इनके जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है बीच का वो सेम रहेगा। और अगर इन दोनों लाइन को एक लाइन अगर इंटरसेक्ट करती है दो डिस्टिंक्ट पॉइंट्स पर, मैंने कहा से इट इज ई और से it is F, F point और ई पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रही है। अभी मैं ये ई और एफ बना नहीं रहा हूं, बस अभी देखना समझ में आ जाएगा पूरी चीज। तो इस लाइन का एक खूबसूरत सा नाम और है, इसको बोलते हैं हम ट्रांसवर्सल। क्या कहते हैं इसको? ट्रांसवर्सल। ये दो lines parallel lines, but parallel lines होना चाहिए। ट्रांसवर्सल तभी कहलाएगा जब वह पैरेलल लाइंस होंगी। अगर नॉर्मल लाइंस होंगी जो कि पैरेलल नहीं होंगी तो उसको बस इंटरसेक्टिंग लाइन बोल देंगे।
ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है। अब इन पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से हमको चार चार एंगल दिख रहे हैं, ऊपर भी चार नीचे भी चार। एक एंगल ये, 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 नामकरण करो, angle 1, angle 2, angle 3, angle 4। Angle 1 2 3 4 में खेला करो, ज्यादा इजी रहता है, लेकिन डायग्राम बना के। फिर एंगल 5, एंगल 6, एंगल 7, एंगल 8। अब आती है MATHEMATICS की बात और मेजरिंग की बात। तो क्या हुआ, जब दो लाइन इंटरसेक्ट करी, दो लाइन जब इंटरसेक्ट करी, सीधी स्ट्रेट लाइन जब इंटरसेक्ट करी, तो ऐसा पता लगा कि जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से जो चार एंगल बनते हैं, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, इन दोनों, इन चारों एंगल की खूबसूरती ये है कि अगर इसका नाम एंगल 2, इसका एंगल 1, इसका एंगल 3, इसका एंगल 4 है, तो एंगल 1 हमेशा एंगल 4 यानी अपोजिट के बराबर होगा और एंगल 3 किसके बराबर होगा, एंगल 2 के। और इनका नामकरण किया गया, उसको बोला गया वर्टिकली अपोजिट एंगल्स। क्या कहा गया? Vertically opposite angles. बहुत शानदार। क्या बोला गया? Vertically opposite angles. किनको बोला गया? एंगल 1 बराबर एंगल 4, एंगल 3 बराबर एंगल 2। तो कौन से कहलाए एंगल? Vertically opposite angle. अब इन, इस फिगर में बताओ वर्टिकली अपोजिट एंगल कौन से होंगे? 1 के अपोजिट कौन होगा? सर 1 के अपोजिट तो 3 दिख रहा है, तो 1 किसके बराबर हो जाएगा? 3 के। 2 के अपोजिट कौन दिख रहा है? सर 2 के अपोजिट 4 दिख रहा है, तो 2 बराबर हो जाएगा 4 के, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स। ये सब मेजरमेंट किया है उसके बाद पता लगा। 5 के अपोजिट कौन दिख रहा है? सर 5 के अपोजिट 7 दिख रहा है और 6 के अपोजिट 8 दिख रहा है। तो इन सबको क्या बोल देंगे हम? Vertically opposite angles. क्या बोलेंगे? Vertically opposite angles. यानी when two line intersect each other, when two line intersect each other, their vertically opposite angles are equal. बहुत खूबसूरत बात है। हालांकि ये एक्सट्रीमली सॉरी, लाइट कट हो गई थी, पावर कट हो गया था, आई एम सो सॉरी। तो हम बता रहे थे कि एंगल 1, एंगल 3, एंगल 2, एंगल 4, एंगल 5, एंगल 7, एंगल 6, एंगल 8 वर्टिकली अपोजिट एंगल होंगे। अब बात यह है जो मैं बता रहा था, बात यह है कि अब हमारे पास केवल यही सारे एंगल्स नहीं है, ये सारे और भी मेजरमेंट किए गए और हमको और चीजें पता चली। बताते हैं, बताते बताते एक एक करके बताते हैं, बिल्कुल टेंशन मत लो। मान लीजिए वही है, लाइंस पैरेलल हैं और एक्टिंग एज अ ट्रांसवर्सल एक और लाइन इंटरसेक्ट कर रही है और यहां पर वही 8 एंगल बन रहा है, एंगल 1, एंगल 2, एंगल 3, एंगल 4, एंगल 5, एंगल 6, एंगल 7, एंगल 8। तो 1 2 3 4 5 6 7 8। ये ऑर्डर हमेशा याद मत करना, हो सकता है आपका ऑर्डर चेंज हो, आपकी किताब में ऑर्डर चेंज करा हो। तो एंगल 1 जो है वो 3 के बराबर है, 2 जो है वो 4 के बराबर है। लेकिन एक और खूबसूरत बात पता चली कि जो एंगल 1 था वो एंगल 5 के बराबर निकला, एंगल 2 जो था वो एंगल 6 के बराबर निकला, एंगल 3 7 के बराबर और एंगल 4 एंगल 8 के बराबर निकला।
सब मेजरमेंट करने के बाद तो ये पता चला कि इनके भी नामकरण है और इनका नामकरण था ये करस्पॉन्डिंग angles कहलाए। क्या कहलाए? करस्पॉन्डिंग angles. इनको क्या कहा गया? करस्पॉन्डिंग angles. करस्पॉन्डिंग मतलब राइट साइड ऊपर, राइट साइड ऊपर, लेफ्ट साइड ऊपर, लेफ्ट साइड ऊपर, फिर लेफ्ट साइड नीचे 3 तो लेफ्ट साइड नीचे 7, तो दीज आर करस्पॉन्डिंग angles. लेकिन लाइन का पैरेलल होना अति आवश्यक है। अगर लाइन पैरेलल नहीं है तो ये करस्पॉन्डिंग एंगल बराबर नहीं होंगे। लेकिन खूबसूरत बात यह है कि अगर लाइन पैरेलल हो या ना हो, लेकिन वर्टिकली अपोजिट एंगल बराबर होते हैं। समझ में आ गया? ठीक है। अब एक बहुत शानदार बात समझ में आ रही है कि एंगल 1 किसके बराबर है, एंगल 3 के, और एंगल 5 किसके बराबर है, एंगल 3 के। 1 भी 3 के बराबर है, 1 भी 5 के बराबर है, तो 3 बराबर हो गया 5 के। और एक और चीज समझ में आई कि 2 किसके बराबर है, 4 के, और वही 2 6 के भी बराबर है, तो एंगल 4 बराबर हो गया एंगल 6 के। और इनका भी एक खूबसूरत सा नाम है और सबसे ज्यादा यूज है, सबसे ज्यादा यूज इस lines and angles chapter के अंदर, उनका नाम है ऑल्टरनेट, ऑल्टरनेट इंटीरियर angles. क्या बोलते हैं इनको? ऑल्टरनेट इंटीरियर angles. और कुछ दो तीन बातें हैं जो तुमको और बताना चाहता हूं। ऐसा पता लगा कि एंगल 4 यानी इंटीरियर angles के सामने वाले, आमने सामने वाले angles का सम 180 डिग्री है। मतलब इन दोनों का सम 180 डिग्री, इन दोनों का सम 180 डिग्री। तो ऐसा पता लगा कि 4 प्लस 5 180 डिग्री के और 3 प्लस 6 भी 180 डिग्री के बराबर है। आप चाहेंगे तो मैं इसको प्रूफ भी कर सकता हूं। कैसे बताऊं? चलो एक बात बताओ, 4 प्लस 3 किसके बराबर है? एंगल 4 प्लस एंगल 3 180 डिग्री के बराबर होगा। लीनियर पेयर, एक स्ट्रेट लाइन पूरा 180 डिग्री का लीनियर पेयर, इसको बोल देंगे हम लीनियर पेयर। क्या बोलेंगे? लीनियर पेयर। बहुत शानदार। अब एक चीज और समझ में आ रही है बहुत शानदार, वो क्या कि जो 4 है वो 5 के बराबर भी है। 4 जो है वो 5, सॉरी 4 जो है वो किसके बराबर है? 4 4 4 4। 3 जो है वो 5 के बराबर है, 4 6 के बराबर है। तो 4 की जगह 6 रख दो, तो 4 की जगह 6 और 3 इज इक्वल टू 180 डिग्री। और इन्हीं को बोलते हैं को इंटीरियर angles. क्या बोलते हैं? को इंटीरियर, सॉरी, को इंटीरियर angles are supplementary, are supplementary मतलब इन दोनों का सम कितना होगा? 180 डिग्री। तो ये सप्लीमेंट्री होते हैं को interior angles. Such similarly angle 4 plus angle 5 will always equal to 180 degree, but the condition is these two lines should be parallel and one line intersecting these two lines, acting as a transversal.
ठीक है, इतना समझ में आ गया, आई होप आपको समझ में आ गया। बाकी और बेसिक तो कुछ भी नहीं है, बाकी फिर हम आगे और बात करेंगे और क्वेश्चंस आएंगे तो हम क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ये था पूरा का पूरा इंट्रोडक्शन फॉर दिस चैप्टर, जो जो छोटी छोटी मगर मोटी बातें आपको याद होना चाहिए इस चैप्टर से रिलेटेड। तो आई होप आपको ये लेक्चर समझ में आया, लेक्चर समझ में आया तो पसंद आया। Sorry for the interruption of the light, power, power cut. तो तब तक के लिए पढ़ते रहो, बढ़ते रहो, देखते रहो PUNEET SIR KI PATHSHALA। जय हिंद।